श्री जयदेव गोस्वामी ने अपने ग्रंथ श्री गीत गोविंद के प्रारंभ में ही, के मंगलाचरण में ही स्पष्ट कह दिया कि अनधिकारियों को, अयोग्य व्यक्तियों को यह ग्रंथ नहीं पढ़ना चाहिए। किंतु इस ग्रंथ की मधुरता और अलंकृत भाषा से आकर्षित होके अनधिकारी लोग इसको पढ़ते हैं, पर वे योग्य नहीं हैं, इसलिए वे इसके वास्तविक भावार्थ को, मर्म को नहीं समझ पाते हैं और फिर वे जयदेव गोस्वामी को ही गाली गलौज करते हैं, उनकी निंदा करते हैं। वे कृष्ण को नहीं जानते, वे भगवान श्री कृष्ण का नित्य स्मरण नहीं करना चाहते। तो ऐसे अयोग्य व्यक्ति कभी इस ग्रंथ को नहीं समझ सकते। वे अपने आप को भी नहीं जानते, वे आत्मा के तत्वों को नहीं जानते। वे अपने आप को शरीर समझते हैं और इंद्रियों को सुख देना ही, संसार का सुख भोगना ही उनके लिए परम सुख है। तो ऐसे काम के दास कभी भी जयदेव गोस्वामी द्वारा लिखे गया यह गीत गोविंद को नहीं समझ सकते। वे कभी भी आध्यात्मिक प्रेम, radha krishna की आध्यात्मिक प्रेम लीलाओं को नहीं समझ सकते। और इसी कारण से कृष्णदास कविराज गोस्वामी ने चैतन्य चरितामृत में लिखा है,
काम प्रेम दोहाकार विभिन्न लक्षण, लोहा आर हेम जे छे स्वरूप विलक्षण। आत्मेन्द्रिय प्रीति इच्छा तारे बलि काम, कृष्णेन्द्रिय प्रीति इच्छा धरे प्रेम नाम। कामेर तात्पर्य निज संभोग केवल, कृष्ण सुख तात्पर्य प्रेम महाबल।
इसका अर्थ है, जो सांसारिक स्त्री पुरुष हैं उनके बीच में जो तथाकथित प्रेम है, जो पति पत्नी और प्रेमी और प्रेमिका का प्रेम है, वह वास्तव में काम हैगा। और आध्यात्मिक जगत में जो radha krishna का प्रेम है वो आध्यात्मिक प्रेम है, दिव्य है। और इस लौकिक काम और आध्यात्मिक प्रेम में बहुत अंतर है। अगर लौकिक इस संसार का जो काम है वह लोहे के समान है, तो आध्यात्मिक प्रेम सोने के समान है। इस लौकिक काम और आध्यात्मिक प्रेम में बहुत अंतर है। काम का अर्थ हुआ खुद के सुख भोग की इच्छा, और प्रेम का अर्थ हुआ, दिव्य प्रेम का अर्थ हुआ कृष्ण को सुख देने की इच्छा। तो इस काम वासना में, काम में खुद की इंद्रियों की तृप्ति होती है, खुद की की एंजॉयमेंट होता है और दिव्य प्रेम में कृष्ण की इंद्रियों की तृप्ति की जाती है, कृष्ण को सुख दिया जाता है। तो इन दोनों में आध्यात्मिक प्रेम और भौतिक काम में बहुत अंतर है। तो श्री चैतन्य चरितामृत की कविराज गोस्वामी की यह बात सांसारिक लोगों के समझ के बाहर है। सांसारिक लोग संसार के सुख भोग में लगे रहते हैं और उनके लिए इस आध्यात्मिक दिव्य प्रेम को समझ पाना असंभव है। वे radha krishna की दिव्य लीलाओं को, दिव्य प्रेम को सामान्य सांसारिक पति पत्नी के प्रेम व्यवहार के समान ही समझते हैं, किंतु दोनों में बहुत भेद है। राधा रानी ने और गोपियों ने कृष्ण को प्रेम किया। उन्होंने सामाजिक नियमों का परित्याग करके, लोक लज्जा का त्याग करके, समाज और देश के नियमों का, कानून का त्याग करके, उसका उल्लंघन करके कृष्ण को प्रेम किया। उन्होंने वेद धर्म का त्याग करके कृष्ण को प्रेम किया, वैदिक शास्त्रों के नियमों का उल्लंघन करके, और उन्होंने देह धर्म का भी त्याग किया, यानी खुद के शरीर के सुख भोग का ध्यान न रखते हुए और शरीर से कष्ट उठाते हुए भी उन्होंने कृष्ण से प्रेम किया। तो इस तरह से उन्होंने देह धर्म, लोक धर्म, वेद धर्म का त्याग करके कृष्ण से प्रेम किया। अगर कोई इस तरह से कृष्ण से प्रेम करे या किसी और से प्रेम करे, तब कहीं वह जाके समझ सकता है कि यह आध्यात्मिक प्रेम क्या है। इसे समझना आसान नहीं है। तब व्यक्ति समझ सकता है कि प्रेम निस्वार्थ भी हो सकता है, जिसमें खुद के सुख भोग की कोई कामना न हो। अगर कोई इस तरह से प्रेम करे तब वह समझ सकता है कि निस्वार्थ प्रेम भी संभव है, और तब कहीं जाके वे radha krishna के दिव्य प्रेम को सम्मान कर सकता है।